next क्या है next topic है modification of stamp stamp का modification मतलब stamp जो है वो अपने अंदर अपने आपको modify करेगा अपने आपको change करेगा और जैसा कि हम जानते हैं कि जब कोई body अपने अंदर कुछ changes लाती है तो वो additional functions perform करेंगे additional function को perform करने के लिए ही modification किया जाता है सो देखिए stamp जो है उसका सबसे पहला modification होता है बटा सबसे पहला modification किसलिए होता है storage of food के लिए होता है किसके लिए होता है storage of food के लिए सबसे पहला modification किया जाता है जो step है वो अपने आपको modify करके food को store करने का कांग करता है और इसके example क्या है बटा example में आप देखे example को याद करने के लिए ना यहां एक छोटा सा आपका short form है PGT यह ना PGT actual में PGT क्या होता है एक टीचर की एक designation होती है ठीक है पोस्ट ग्रैडियूटेट टीचर टीक है पोस्ट ग्रैडियूटेट टीचर जो higher टीचर टीफ और टर्मरिक ठीक हल्दी क्लियर तो यह तीन इग्जाम्पल्स है जो आपको याद हो ठीक है यह एक्चर में सिर्फ याद करने के लिए आपको यह छोटा सा शोट फर्म बनाया गया है ठीक है ताकि आप इजली क्या यह तीन इग्जाम्पल्स आप याद रख सको ठीक है पी से पटैटो कह सकते हैं जी से जंजर कह सकते हैं ती से टर्मरिक कह सकते हैं ठीक है तो यह पटैटो जंजर टर्मरिक यह सब क्या है विटा यह सब ना अंड ऐधर ग्राउड स्टैंड होते हैं यह तीनों कि अ क怕 अंडर्ग्राउड तैंहें को कई बुचिसे करेठा़ कि पर्टाशंोरम अभर प्रेंट हैसे हें और यλλ एक तो को स्टोर क्योंकि इन्होंने क्या कर रख्था है फूड को स्टोर करके रख रखा है ठीक है यह कैसे होते है बिटा सो दी बिकम थिक एंड फ्लैशी ठीक है ठीक है तो सबसे पहला मॉडिफिकेशन स्टैम का क्या है बिटा स्टोरेज और फूड के लिए ठीक है फूड को स्टोर करने के लिए एक्जाम्पल पोटेटो जंजर और पर्मरिक टी जी टी अब दीकि सेकेंड जो मॉडिफिकेशन है वो है फूड मैनिफेक्ट्टर खाने को बनाने के लिए इन्हों ने अपने आपको स्टैम किया मैनिफेक्ट्रिंग और फूड को प्रिपेर करने के लिए भी स्टैम अपने आपको क्या करता है मॉडिफाइ करता है यह आपको किसमें देखने को मिलेगा तो यह आपको देखने को मिलेगा तु assessments of the त magnifices घ्रेंश के अंदर देखने को मिलेगा वैर तो कैक्टस k Works जो हम देखते हैं इस तरीके से आप देखते हैं कि alivas के अंदर ऐसा green color का आपको पास नजला आता है ऐसा ग्री घ्रोला का प्रिपेर करने काम करता है तो मतलब जो कैक्टस का जो हमारा प्लांट है इस कैक्टस के प्लांट के अंदर फूड को प्रिपेर करने का काम लीफ नहीं करता लीफ जो है वो नहीं होती है जो उसके स्टैम होते हैं वही लीफ के जैसे एक्ट करते हैं जो कैक्टस का जो स्टैम है वही स्टैम लीफ लाइक स्ट्रक्चर बिल्कुल ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर देखने को मिलता है ग्रीन ठिक structure ठीक है और एक क्या करता है यह act करता है as a leaf पत्तियों के जैसे ही act करता है और जैसे पत्तियां photosynthesis करती है और food को prepare करती है उसी तरीके से यह cactus के अंदर यह जो हमारा leaf like structure जो देखने को मिलता है green structure यह stand होता है और यही हमारे food को prepare करने का काम करता है ठीक है इससे एक पत्तियां होती न तो water का loss भी बहुत होता है जैसा कि हम सब जानते हैं कि जो cactus है वो deserty plant है desert में होने वाला plant है और रिगिस्तान में पानी की ऐसे बहुत ही कमी होती है ठीक है तो अगर इसमें leaves होती बटा तो leaves क्या करते है न water को loss भी करते हैं ठीक है तो अगर leaf होता तो पान यहाँ पे जो leaf है वो reduce हो चुकी है ठीक है और leaf reduce हो गई है और leaf का जो काम है वो stamp करता है ताकि water का loss भी ना हो सके ठीक है क्योंकि यह desert हलाके में रहते हैं और food का preparation भी stamp करते हैं दोनों चीज़े तो यह modification आपको याद रखना है विटा उसके बादे के third जो है stamp stamp जो है वो defense भ जो हमारे plants से उनको protect करने का भी काम करता है defense कैसे करते हैं देखिए इसका example देखिए बुगनवीलिया बुगनवीलिया एक example है जिसमें आपको देखने को मिलेगा कि जो जो stamp है वो किस तरीके से अपने आपको modify करते हैं ठीक है plant को protect करने के लिए stamp के अंदर जो buds होते है na stamp के pointed ठीक है woody structure के अंदर जिसको हम कहते है thorns क्या कहते है thorns कहते है ठीक है तो देखिए यहां पर bud in the stamps are modified into hard pointed sharp structure called thorns ठीक है तो जो stamp है वो अपने आपको thorns में convert कर देते हैं pointed hard structure में convert करते हैं आपको ऐसे काटे नजर आएंगे spines नजर आएंगे ठीक है यह जो thorns है यह thorns क्या करता है यह plant को protect करने का काम करता है ठीक है plant को किसे protect करता है animals से protect करता है ठीक है उसके जो stamp होते हैं वो अपने आपको modify करते हैं spines में thorns में तो यह क्या थे हमारे stamp के modification थे पहला stamp का modification underground stamp stamp food को store करने का काम करता है ठीक है underground stamps होते हैं कुछ जिसमें एक्जामपल पोटेटो जंजर टर्मरीक तीक है सेकेंड है कि जो stamp है वो फूड को manufacture भी करता है deserts plant जितने भी desert plant होते हैं for example cactus का plant वहां पर जो food prepare वो leaf नहीं करता है लीट जो है वो reduce हो जाता है और जो stamp है वो leaf के जैसे behave करते हैं leaf के जैसे एक करते हैं और जो function हमारे leaf perform करते हैं वो हमारे यहां पर stamp perform करते हैं तो पाने को बचाने के लिए water को conserve करने के लिए food को prepare करने के लिए यह जो हमारे जो stamp है अपने आपको modify करते हैं defensive mechanism भी देता है ठीक है बचाता भी है protection भी provide करता है जो भी हमारे bird arise होते है stem में से वो सारे bird क्या हो जाते है एक hard and body pointed structure में convert हो जाते हैं जिसको हम बोलते है thorns ठीक है और वो जो thorns होते हैं वो क्या करता है एनिमल से plant को protect करने का काम करता है तो यह हमारे क्या है modification है example से याद रखना इसका बगुन भी लिया example है ठीक है food manufacturing के अंदर cactus example है और storage of food के अंदर PGT ठीक है है और झालो है और खषय को प्लागर रखना पकओं।